हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra ki Rasoi में। तो आज हम लेकर आए हैं यूनिक रेसिपी, आप देख ही सकते हो बहुत टेस्टी रेसिपी है, बच्चे खा करके खुश होंगे और हेल्दी भी टेस्ट रेसिपी है। तो देखिए हमने ये ले ली है मूंग दाल, जिसको हमने दो से तीन घंटे के लिए भिगो दिया था और ये देखिए अच्छे से फूल कर सॉफ्ट हो चुकी है। तो आप दो, अगर आप जल्दी नहीं भूला भिगो पाते ना, भूल जाते हैं तो कोई दिक्कत नहीं, दो मूंग दाल बहुत जल्दी फूल कर तैयार हो जाती है, दो घंटे से तीन घंटे में ही। ये देखिए इसको वॉश कर लिया अच्छे से। अब मिक्सी के जार में डाल देंगे। अगर बाई चांस आप मूंग दाल भिगोना भूल गए हैं तो आप गर्म पानी में डाल दीजिए, बहुत जल्दी भुन जाएगा। तो अब देखिए हमने मूंग दाल को मिक्सी में डाल दिया है। इसमें डाल देंगे टेस्ट के हिसाब से नमक, जितना भी आप टेस्ट हो आपका, और इसमें मिर्च डाल देंगे, जितना भी आप तीखा खाते हो उतना ही उस हिसाब से डालना है तीखा मिर्च। ये देख सकते हो हमने चार हरी मिर्च डाल दी है गाइस, ये गर्मी की वजह से लाल पड़ गई थी तो हरी ही मिर्च है। और ये हाफ इंच अदरक का टुकड़ा और ये जीरा डाल दिया है, इसमें साबुत जीरा है हाफ स्पून के करीब। अब इसको हम पीस लेंगे। तो देखिए पीस लिया है, मगर ये अभी फाइन पेस्ट नहीं बना है जैसा हमें चाहिए था। तो इसमें हम क्या करेंगे, दही डालेंगे, क्योंकि दही से हमारे फ्लेफनेस आएगा और फूला फूला सा आएगा। तो अगर खट्टा दही है तो दो स्पून डालिए, और अगर खट्टा दही नहीं है तो चार से पाँच स्पून भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। ये देखिए अच्छे से फाइन पीस चुका है और आप देख सकते हैं पेस्ट को हमने निकाल लिया है बाहर। ये देखिए अब मिक्सी के जार में काफ़ी पेस्ट लगा रह गया था, तो इसमें पानी डालेंगे, तो ज़्यादा नहीं, चार से पाँच स्पून पानी डाल देंगे और उससे क्या होगा ना कि सारा पेस्ट छुट करके ये आ जाएगा आपके पानी में। एक बात और गाइस, अभी जो हम आगे बताएंगे कि एक इंग्रेडिएंट हम ऐड करना चाह रहे हैं इसमें, इस वजह से हमने थोड़ी पानी की मात्रा ज़्यादा कर ली है। अगर आप सिर्फ और सिर्फ मूंग दाल से ही बनाना चाहते हैं तो आप मूंग दाल से ही बना सकते हैं, बहुत टेस्टी बहुत हेल्दी नाश्ता है ये। बच्चे जो मूंग दाल दाल वगैरह नहीं खाते हैं, मगर इस नाश्ते को आपसे ज़बरदस्ती बनवा के बार बार खाएंगे, आप देख सकते हो। अब इसमें हम डाल देंगे सूजी, यानी सेवन सेवोलिना। आप कोई भी सूजी ले सकते हो, मोटी बारीक या मीडियम कोई भी। तो आप देख सकते हो इतना पतली ठीक है, तो चार से पाँच स्पून हमने सूजी डाल दिया है। अब इसको ढक कर रख देंगे, क्योंकि सूजी जो होती है वो पानी सोख करती है। ये देख सकते हैं तब तक हमने पंद्रह मिनट हो चुका है हमारी सूजी को रखे हुए, तब तक हमने हरी सब्जियां कट कर ली हैं। तो ये देखिए प्याज ले लिया है, शिमला मिर्च ले लिया है, जिसको हमने बारीक किया है। बने रहिएगा हमारे चैनल पर, आपको इससे रिलेटेड दो रेसिपीज़ में देखने को मिलेंगी। आपके पास जो जिस तरह से आप बना के खाना चाहते हैं आप खा सकते हो, बहुत टेस्टी रेसिपी है। तो ये देखिए हमने एक बारीक एक बारीक काट लिया था शिमला मिर्च और बारीक बारीक प्याज काट कर लिया था दो। तो ये सब्जियां आप अपने हिसाब से डाल सकते हो, कोई ज़रूरी नहीं है कि आप इतना ही लो। अब हम डालेंगे मसाले। तो ये डाल दिया एक स्पून धनिया पाउडर, देख सकते हैं आप। तो एक स्पून धनिया पाउडर ले लिया है। अब इसमें हम ऐड करेंगे अपना हल्दी पाउडर कलर के लिए। अगर आप नहीं भी डालना चाहते तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप ना भी डाल सकते हैं। जैसा कि हल्दी हमारी एंटीबायोटिक होती है तो वो अच्छी होती है इस समय। अब डाल देंगे भुना जीरा पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला। इस तरह से आप इसमें चाट मसाला भी ऐड करना चाहें तो कर दें, लेकिन ऐसे ही हमारा ये नाश्ता बहुत चटपटा हो जाएगा। अब इसमें डाल देंगे बेकिंग सोडा। तो देखिए दो पिंच के करीब बेकिंग सोडा ले लिया है हमने और उसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे अपने मिक्सचर में। इससे क्या होगा ना, हमारा जो नाश्ता बनकर तैयार होगा बहुत ज़्यादा फ्लफ़ी होगा और फूला फूला सा होगा। तो ये ले लिया है एप्पे पैन और इसमें हम हल्का हल्का सा ऑयल लगा लेंगे। देखिए गाइस, हम सिलिकॉन वाले ब्रश या फिर स्पैचुला नहीं यूज़ करते हैं, ठीक है। हल्का फुल हल्का फुल्का अगर ठंडे कामों के लिए हमें इनको यूज़ करना पड़ता है तो हम यूज़ कर लेते हैं, मगर गर्म में बिल्कुल नहीं यूज़ करते हैं, ठीक है। इस तरह से देखिए हमने हिला लिया है तो सारा ऑयल लग चुका है अपने पैन में। अब क्या करेंगे, जो बैटर बना के बना के रखा था इस तरह से स्पून से भरेंगे। देखिए ध्यान से देखिएगा, अभी यहीं तक मत रहिएगा क्योंकि आपको आगे भी दिखाएंगे कि हमने अप्पे नहीं बनाए हैं और कुछ ही बनाया है। इसका नाश्ता बहुत टेस्टी बनेगा। तो ये देखिए इस तरह से सारे अप्पे भर लेंगे। अप्पे पैन में ढककर पकाएंगे इसको। अब ये देख सकते हो, ये देखिए अब लगभग दस मिनट हो चुका था, बिल्कुल स्लो गैस पर आपको रखना है, ठीक है। अब इस तरह से देखिए पलट रहे हैं तो कितना यम्मी दिख रहे हैं और अंदर तक कुक कुक्ड दिख रहा है। ये देखिए इस तरह से अब हम इसे पका लेंगे अच्छे से। तो बहुत अच्छे से फूल कर आए हैं, ये देख सकते हो। आप हल्का सा ऑयल डाल देंगे। हाँ, अगर कम ऑयल का आप खाना चाहते हो तो आप कम ऑयल में भी बना सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। दही हमने इसीलिए डाला था जिससे कि हमारा ये नाश्ता सॉफ्ट और यम्मी बना रहे। तो अब देखिए इनको अच्छे से कुक कर लेंगे। देखिए अब बीच के सेक्शन में ज़्यादा आंच लगती है क्योंकि फ्लेम है बिल्कुल धीमी। तो हम क्या करेंगे, इस तरह से अपनी कढ़ाई को, अपने पैन को इधर उधर हटाते हुए पकाएंगे इस तरह से, जिससे कि अपने पैन अच्छे से, मतलब अप्पे हमारे अच्छे से पक जाएंगे, ठीक है। और अब दूसरा नाश्ता देख लीजिए इसी में, जब तक अप्पे पक रहे हैं तब तक दूसरा नाश्ता दिखा देते हैं। तो इस तरह से आप चीले टाइप में भी बना सकते हो। जैसे अप्पे पैन आपके पास नहीं है तो आप इस तरह से चीला बना सकते हो। ये देखिए कुछ नहीं करना है, एक पैन लेना है, उस पर ऑयल लगाना है और अपना बैटर फैला देना है। पतला फैलाना है, मोटा नहीं फैलाना है, और इसे हम सेक लेंगे। तो देखिए जब तक हम इसे सेकते हैं, ये देखिए सिक गया है, इसे पलट देंगे हम यहाँ पर। ये देख सकते हैं गाइस, तो बहुत हेल्दी नाश्ता है। ये देखिए मूंग दाल का चीला इसे कह सकते हो। और अब देखिए आगे का नाश्ता अप्पे वाला। तो ये देखिए अप्पे हमारे अच्छे से कुक्ड हो गए हैं, तो अप्पे को बाहर निकाल कर रख लेंगे। अभी यहाँ तक बने हैं तो आगे भी बने रहिएगा, बहुत टेस्टी नाश्ता बन करके आएगा। ये देखिए अब हम अप्पे पैन ले लेंगे अपना, फिर से इसमें डाल देंगे दो स्पून के करीब ऑयल और डाल देंगे प्याज बारीक कटा हुआ। तो हमने एक मीडियम साइज़ का प्याज ले लिया था जिसको कट कर लिया। अब हम अप्पे पैन में डालकर फ्राई कर लेंगे। देखिए अप्पे पैन हमने सिर्फ और सिर्फ इसलिए लिया है क्योंकि इसमें ना ऑयल पहले से ही था, तो हमने सोचा उसको क्यों वेस्ट जाने दें, इसीलिए हमने इसमें प्याज भून लिया है। भून लेंगे इसमें।
आप अगर चाहते हैं तो आप कढ़ाई भी इसकी जगह ले सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है कि आपको अप्पे पैन में ही करना है। ये देखिए इस तरह से हम भून लेंगे इसमें, जिससे क्या है हमारा वेस्ट नहीं होगा, जो भी ऑयल है इसके अंदर वो सारा आ जाएगा इस तरह से। तो ये देखिए अच्छे से प्याज को चलाते हुए भूनेंगे तो ये देखिए प्याज हमारा अच्छे से भून चुका है। अब इसमें नेक्स्ट चीज़ें जो हम ऐड करने वाले हैं, तो चलिए दिखा देते हैं आपको नेक्स्ट चीज़ें, जिससे कि हमारा नाश्ता बहुत टेस्टी लगेगा और बच्चों को तो इतना भाएगा, चाहे वो बच्चे हों चाहे बड़े हों, सबको बहुत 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 ये नाश्ता भाने वाला है क्योंकि ये बहुत अमेजिंग है। तो ये देख सकते हैं टमाटो केचप। देखिए अगर आप टमाटो केचप की वीडियो देखना चाहते हो तो हमारे चैनल पर अपलोडेड है, आप जाकर देख लीजिएगा। ये होममेड टमाटो केचप है। तो देखिए दो स्पून के करीब हमने टमाटो केचप डाल दिया है इसमें। आ, आप अपना अपने नाश्ते में कैसा मिठास चाहते हैं या खट्टी खट्टापन चाहते हैं उस हिसाब से आप सॉसेस ऐड कर दीजिएगा। ये देखिए अब हम इसमें दो स्पून डालेंगे चिली सॉस। तो देखिए हाफ डेढ़ स्पून गिर गया था क्योंकि हाफ स्पून पहले से ही गिर गया था, तो हमने दो स्पून ले लिया। अब देखिए सोया सॉस हमको एक ही स्पून लेना है, एक स्पून से ज़्यादा नहीं लेना है वरना टेस्ट बिगड़ जाएगा। सोया सॉस हमारे नाश्ते को कलर और टेस्ट दोनों ही देता है। ये देखिए तो जैसा आप तीखा खाना चाहें वैसा कर सकते हैं और जैसे सॉसेज आपको पसंद है, ठीक है। अब इसमें डाल देंगे विनेगर। ये देखिए एक स्पून के करीब, बस एक स्पून, एक से दो स्पून डाल देंगे। जितना खट्टा खाना चाहें तो हमने दो स्पून डाल दिया। अब इसको मिक्स करके पका लेंगे एक बार। एक बात और गाइस, हमने इसे दिया है अप्पे मंचूरियन या मंचूरियन अप्पे। आप इसे कौन सा नाम देना चाहेंगे ये ज़रूर हमें कमेंट करके बताइएगा। उसके बाद हमने जो अप्पे पैन अप्पे बना कर रखे हैं वो सारे इसमें डाल देंगे और इससे देखिए बहुत टेस्टी, बहुत यम्मी बनकर तैयार होगा। आप देखिए इस तरह से मिक्स करने के बाद हम इसे दो मिनट के लिए इसी तरह से छोड़ देंगे गैस को ऑफ करके, जिससे क्या है ना जितना भी जूस है इसका जो भी मतलब टेक्सचर आया है वो सारा आप पे सोक कर ले अंदर तक। तो देखिए सारा का सारा, सारी की सारी जो थोड़ी सी ग्रेवी बनाई थी वो सारे अप्पे ने सेक सोक कर लिए, सर्व कर लिया है। अब ये देखिए चीला हमारा जो बन करके रेडी हो चुका है, ये देख सकते हैं दोनों चीज़ें सर्व कर दी हैं, आप देख सकते हो। गाइस एक बार आपको याद दिला दें, अगर हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो please like, subscribe and share करिएगा। और ये देखिए चीला हमारा कितना टेस्टी और कितना हेल्दी है। इसके साथ आपको चटनी की ज़रूरत पड़ेगी, मगर जो हमने अप्पे मंचूरियन बनाए हुए हैं उनके साथ कोई भी हमको चटनी की ज़रूरत नहीं है और बहुत ज़्यादा यम्मी और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है। सच में इतने यम्मी है कि आपके बच्चे रोज़ फरमाइश करके बनवाएंगे कि मम्मी अप्पे चीला बना, अप्पे चीला बना दीजिए या फिर सॉरी चीला बना दीजिए या अप्पे मंचूरियन बना दीजिए। बहुत टेस्टी लगते हैं खाने में। हमने ट्राई किए, हमारे बच्चों ने खाए, उनको बहुत पसंद आया, इसलिए हमने सोचा चलो आज हम आपको ऐसे दिखा देते हैं। इस टाइप की रेसिपी अभी तक यूट्यूब पर तो नहीं होगी, हमारे अकॉर्डिंग अब हो भी सकती है क्योंकि बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है यूट्यूब, हम नहीं कह सकते, लेकिन हाँ बहुत यूनिक तरीके से बनाया है, आप देख सकते हो। कट करिए तो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है, ये देख सकते हो, और अंदर तक जूस किया हुआ है। तो एक बार फिर से अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो please like, subscribe and share करिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।